ओम नमो भगवत्याई आर्यप्रज्णापारमितायई आर्या वलोकित्यस्वरो बोधी सत्वो गंभिरायां प्रज्णापारमितायां चार्यां चरमाणो वेवलोकयतीस्म पंचस्कन्धह ताम्स्चसभाव शुन्यान पष्यतीस्म इह सारि पुत्र रूपम, शुन्यता शुन्यते वरूपम, रूपान पृतक शुन्यता, शुन्यता यान पृतक रूपम, यद्रूपम शा शुन्यता, या शुन्यता तद्रूपम, एवमेव वेदनासं ज्यासं स्कार विज्ञानानी, इह सारि पुत्र सर्वधर्मह, शुन् अनुत्पन्नानि रुद्धा अमलान विमलानो नान परिपूनह तसमाज सारि पुत्र शुन्यतायाम नरूपम्न वेदनान संग्ञान संस्कारा न विज्ञानानि न चक्षू स्रोत्र घ्रान जीवकाय मनामसी न रूपसब्द गंधर सस्प्रस्टव्य धर्मह न चक्षूर धातूर यावन्न मनो विज्ञान धातुहू न विद्यान विद्यान विद्याक्षयो न विद्याक्षयो यावन्न जरामरनम्न जरामरन अक्षयो न दुख समुदय निरोदमार्गा न ज्ञानम्न प्राप्तिहि तस्माद प्राप्तित्वाद बोधी सत्वानाम प्रज्य पारमितामस्तृत्य वीहरत्य चित्तवरणः चित्तवरणानास्तित्वादत्रस्तो वीपरास्यतिक्रांतो निष्ट निर्वानः त्रियद्वभ्यवस्तितः सर्वबुद्धः प्रग्यापारमितामस्तृत्यनुतारं सम्यक्षंबोधीम अभीसंबुद्धः तस्माज प्रज्ञा पारमिता महा मंत्रो, महा विद्ध्या मंत्रो, अनुत्तर मंत्रो, असमसम मंत्रह, सर्वदुख प्रसमनह, सत्यम अमिध्यात्वाद, प्रज्ञा पारमिता मुक्तो मंत्रह, तद्यथा, गते गते पार गते पारसम गते बोधी स्वाह, गते गते पार गते पारसम गते बोधी स्वाहा इती प्रज्ञा पारमितारिदयं समाप्थम्